नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news24। जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री narendra modi हमेशा लोगों के साथ संपर्क में बने रहते हैं, इसी बीच वो mann ki baat episode के बीच लोगों से अपनी बातों को साझा करते हैं। आज 111वें एपिसोड की कंप्लीटी में उन्होंने अपनी मन की बात लोगों से किया। उन्होंने लोकसभा 2024 के चुनाव को बहुत बड़ा चुनाव कहा। उन्होंने चुनाव आयोग और 65 करोड़ देशवासियों को इसकी धन्यवाद दी। जिस तरह से लोगों ने अपना बहुमत समय निकालकर वोट दिया, इसे लेकर माननीय प्रधानमंत्री narendra modi काफी खुश रहे और लोगों से अपील किए कि जिस तरह से आप चुनाव देने आए, आपने पूरे देश को बरकरार रखा, अपना नेता चुना, तो इस तरह से मैं चाहूंगा कि आप अपने नेता को सपोर्ट दीजिए जैसे आप देते आए हैं। और प्रधानमंत्री narendra modi तीसरे कार्यकाल में आ चुके हैं, तो उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि मुझे फिर से आप लोगों ने मौका दिया, जिस तरह से भारत के संविधान में मुझे एक रूप बनाया, मैं काफ़ी इसके लिए खुश हूं और आपका आभार व्यक्त करता हूं। जिस तरह से चुनाव आयोग में अच्छे से लोग मतदान किए, लोगों ने शांतिपूर्वक मतदान करके हमारे मिशन को कायम कर रखा और संविधान की गतिविधियों को बरकरार रखा। इसी बीच माननीय प्रधानमंत्री narendra modi ने एक पेड़ मां के नाम की जो अभियान उन्होंने जारी किया है उसे लेकर कहा कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आप सबसे ज्यादा प्रेम और आपके जीवन में सबसे ज्यादा अनमोल चीज क्या है, तो आपके मुंह से एक ही जुबान निकलती है, वो होती है माँ। माँ जो होती है, माँ का प्रेम किसी से तुलना लायक नहीं किया जा सकता है। माँ जो होती है एक अटूट बंधन और एक अटूट रिश्ता होता है। माँ अपने ऊपर सारे दुखों को हरण कर लेती है और जिस तरह से वो हमें एक नया रास्ता, हमें मार्ग दिखाती है, वो कहीं ना कहीं हमें सकारात्मक मार्ग की ओर ले जाता है। इसी बीच वो बात करें पर्यावरण दिवस की, जिस तरह से उन्होंने विश्व पर्यावरण दिवस पर एक पेड़ माँ के नाम पर लगा करके एक संदेश जारी किया। उन्होंने देशवासियों से अपील किया है कि आप भी एक पेड़ माँ के नाम लगाइए, क्योंकि माँ के कर्ज को उतारा नहीं जा सकता है, पर उनके यादों में उनके लिए एक कार्य तो किया ही जा सकता है। जिस तरह से पर्यावरण हमारी रक्षा करती है, जिस तरह से माँ हमारी रक्षा करती है, उन्होंने माँ को पर्यावरण को माँ का रूप दे दिया है, ये बहुत बड़ी बात है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से अगर हम पर्यावरण को सुरक्षित रखते हैं तो हमारे साथ भी सुरक्षा का प्रावधान बना रहेगा। आए दिन जो तमाम रोग होते हैं, तमाम चीजें सामने आती है कि कई जिलों में इस तरह की बीमारियां फैल रही है, वो कहीं ना कहीं इस पेड़ से रुक जाएगी, क्योंकि जब हमारा पर्यावरण स्वच्छ रहेगा तो इससे कोई नहीं नकारा जा सकता है। हमारी मानसिकता पर प्रभाव पड़ता है। आए दिन फैक्ट्रियां बनती है जिससे प्रदूषण जो प्रकट होती है उसे कहीं ना कहीं हमारे पर्यावरण पर असर होता है। पर एक पेड़ अगर हम लगाते हैं तो इसे कहीं ना कहीं बचाव हो सकता है, क्योंकि पूरे देशवासी जब एक पेड़ माँ के नाम पर लगाते हैं और जिस निष्ठा से वो अपने माँ से प्रेम करते हैं, वैसे वो उस पर्यावरण, उस लगाए हुए पेड़ की भी रक्षा करेंगे।
इसी बीच अब प्रधानमंत्री narendra modi ने 30 जून को मनाया जाता है, जैसा कि हुल दिवस के बारे में भी कहा कि जिस तरह से आदिवासी भाई बहनों ने अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाया था, इसे लेकर उन्होंने बातों को साझा किया, हुल दिवस को याद किया। वैसे प्रधानमंत्री narendra modi ने केरला में हो रहे क्रिएटिव चीजों को लेकर भी बातें साझी की। उन्होंने कहा कि जिस तरह से अब बरसाती मौसम आ गया और केरला में बन रहे क्रिएटिव छातों की बात उन्होंने किया और उसी में उन्होंने नारी शक्ति को एक संगठन के रूप में लिया। उन्होंने कहा कि नारी शक्ति मिलकर एक अच्छा काम करिए, कहीं ना कहीं ये हमारे देश में एक पॉजिटिव मैसेज जाता है। ये हम आपके बीच साझा करते कि और क्या कुछ कहा माननीय प्रधानमंत्री narendra modi ने अपने mann ki baat episode में। प्रधानमंत्री narendra modi ने लोकसभा चुनाव के बाद किए गए पहले mann ki baat रेडियो प्रोग्राम में 111वें एपिसोड में कहा कि मैंने कहा था चुनाव नतीजों के बाद फिर मिलूंगा, उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। मैंने विदा लिया था फिर मिलने के लिए। इसी बीच मुझे आप लोगों के लाखों संदेश मिले। चुनाव के दौरान मन को छू लेने वाली कई खबर आई। पैंसठ करोड़ लोगों ने चुनाव में वोट डाला और इसके साथ ही pm modi ने देशवासियों से अपील की है कि एक पेड़ अपने मां के नाम पर जरूर लगाए, पेड़ लगाने से धरती मां की रक्षा होगी। उन्होंने ये भी बात किया। मां के रिश्ते और पर्यावरण को लेकर pm modi ने कहा कि मैं आपसे पूछूं कि दुनिया का सबसे अनमोल रिश्ता कौन सा होता है, तो आप जरूर जरूर कहेंगे कि मां होती है, क्योंकि हम सबके जीवन में मां का दर्जा सबसे ऊंचा होता है। मां हर दुख सहकर भी अपने बच्चों का पालन पोषण करती है और हर मां अपने बच्चे पर हर स्नेह लुटाती है। जन्मदात्री मां का ये प्यार हम सब पर एक कर्ज की तरह होता है जिसे कोई चुका नहीं सकता। और हम माँ को कुछ दे तो सकते नहीं, लेकिन और तो कुछ कर सकते हैं। इसी सोच में इस वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस पर एक विशेष अभियान शुरू किया गया। इस अभियान का नाम है एक पेड़ माँ के नाम। मैंने भी एक पेड़ माँ के नाम लगाया है। उन्होंने उसी बीच हुल दिवस का जिक्र करते हुए मोदी ने कहा कि आज 30 जून का ये दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस दिन को हमारे आदिवासी भाई बहन हुल दिवस के रूप में मनाते हैं। यह दिन वीर सिद्धो कान्हू के अदम्य साहस से जुड़ा है, जिन्होंने विदेशी शासकों के अत्याचारों का पुरजोर विरोध किया था। और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये 1855 में हुआ था, यानी ये अठारह में भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से भी दो साल पहले हुआ था। तब झारखंड के संथाल परगना में हारे आदिवासी भाई बहनों ने विदेशी शासकों के खिलाफ हथियार उठा लिया था। वहीं pm modi ने केरला में बनने वाले छातों का जिक्र करते हुए कहा कि mann ki baat में आज मैं आपको एक खास तरह के छातों के बारे में बताना चाहता हूं। ये छाते तैयार होते हैं हमारे केरला में। वैसे तो केरला की संस्कृति में छातों का विशेष महत्व होता है। छाते वहां कई परंपराओं और विधि विधान का अहम हिस्सा होते हैं, लेकिन मैं जिस छाते की बात कर रहा हूं वो है कार्थुम्बी छाते। जी हाँ, और इन्हें तैयार किया जाता है केरला के अट्टापड्डी में। इन रंग बिरंगे छातों को केरला की हमारी आदिवासी बहनें तैयार करती हैं। आज देश भर में इन छातों की मांग बढ़ रही है, इनकी ऑनलाइन बिक्री भी हो रही है। इन छातों का वट्टालक्की सहकारी कृषि सोसाइटी की देखरेख में बनाया जाता है और इस सोसाइटी का नेतृत्व हमारी नारी शक्ति के पास है। वहीं प्रधानमंत्री ने कहा कि देश को उम्मीद है कि उसके खिलाड़ी ओलंपिक खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने लोगों से खिलाड़ियों का उत्साह बढ़ाने के लिए चेयर फॉर भारत हैशटैग का इस्तेमाल करने का आग्रह किया। आज दुनिया भर में हमारी संस्कृति का जिस तरह गौरवगान हो रहा है, उससे किस भारतीय को खुशी नहीं होगी। जैसा कि आपने सुना कि किस तरह से narendra modi ने यहाँ तक कि ओलंपिक में खेल रहे खिलाड़ियों के लिए भी कहा कि चेयर फॉर इंडिया का, चेयर फॉर भारत का हैशटैग यूज कीजिए और हमारे भारतीय खिलाड़ियों के हौसले को बढ़ाइए। और गर्व साल जिस तरह से आज देश में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ट्रॉफी हमारे देश भारत में आ चुका है, इसी बीच हम चाहते हैं कि और भी लोग इससे अपने जज्बे को बरकरार रखें और हौसला बनाए रखें। इसी तरह तमाम ट्रॉफी हमारे देश में आए। इसी बीच उन्होंने केरला में बन रहे रंग बिरंगे छाते के बारे में कहा। छाते जो हैं एक नारी शक्ति उसका बनाने की क्रिया करती हैं, काम करती हैं, वो कहीं ना कहीं हमारे नारी शक्ति के इस मजबूती संगठन को बरकरार रखता है। जिस तरह से नारी शक्ति एक साथ मिल करके एक क्रिएटिव चीजों को आगे बढ़ा रही है और लोगों के अंदर इस चीज को डिमांड हो रही है। जिस तरह से आए दिन केरला में बन रहे छातों की डिमांड होती जा रही है, ऑनलाइन लोग इसे डिलीवरी करना चाह रहे हैं, लोग ऑनलाइन होम डिलीवरी तक का ऑर्डर दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए अच्छी बात है। इसी बीच माननीय प्रधानमंत्री ने माँ को पेड़ से तुलना करते हुए कहा कि एक पेड़ माँ के नाम पर अवश्य लगाए, क्योंकि जिस तरह से माँ हमारे दिनों को, हमारे लाइफ को लेकर के चलती है, हम उनका कर्ज नहीं उतार सकते हैं, तो जरूर उनके यादों में उनके लिए एक पेड़ तो माँ के नाम पर लगा ही सकते हैं। इवन प्रधानमंत्री narendra modi ने भी एक पेड़ माँ के नाम पर विश्व पर्यावरण दिवस के दिन लगाया और लोगों से संदेश किया कि आप भी जरूर लगाएं। तो ऐसी तमाम खबरों के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए ek news24 पर। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो और लाइक कीजिए।